हेलो फ्रेंड स्वागत हैं आपका कार्डियू किच्चन में मेरा नाम है मनीशा आज हम बनाएंगे बेसन की बर्फी यह टेस्टी बर्फी बहुत ही आसानी से बन जाती है और काफी तीस्टी औरों में इसको बनाया जाता है इसको बनाने के लिए हम चाजनी का यूज भी नहीं करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी लेकिन रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे वीडियो को यूटूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब क तो आप चलते हैं गयस की तरफ और इसको बनाना शुरू करते हैं इसको बनाने के लिए क्टाई को मैंने गयस भी रख दिया है इसमें सबसे पहले मैं डालूगी 1-1-1-2 cup घी घी को हम गरम होने देते हैं घी मेल्ट हो गया है अब इसमें हम डालेंगे टोकर बेसन ये बेस कि टेक आधर को अचल अचला लागता चलाते हुए अच्छे से भूनिरेंगे कैसकी फ्लेम को हम लूटू मीडियम रखेंगे जैसे कड़ाई अच्छे से गरम हो जाएगी तोड़ा बूनने लगेगा तब हम विल्कुल कैस की प्लेम को लो कर देंगे बेसन और गी को इस तरह से दबाते हुए हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है और इसे भुनते जाना है यह देखिया इस चार्टिंग में इस तरह से गाठे होने लग जाती है इस तरह से दबाते हुए हम इसको मिक्स करेंगे बेसन और गी बहुत अच्छे से mix हो जाना चाहिए यह लग-लग नहीं देखना चाहिए जिस तरह से यह भी देख रहा है इस तरह से हम दबाते जाएंगे और भूलते जाएंगे यह देखे दीरे-दीरे सही होने लगा है यह थोड़ा सा एकदम इकठा होने लगेगा हम इसको तोड़ते जाएंगे और mix करते जाएंगे यह देखे यह अच्छे से mix हो गया है इसको इस तरह से हम दबाते जाएंगे और बहुत ही अच्छे से इसको हम mix करते जाएंगे इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ये देखिए बहुत ही अच्छे से तरदरा हो गया है गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो ही रखेंगे तेज बिल्कुल नहीं करेंगे तेज करने से ये कलर तो इसका चेंज हो जाएगा लेकिन ये थोड़ा कच्छा रह जाएगा इस तरह से लगातार चलाते हुए मिक्स करते जाएए दबाते जाएए और इसको भुनते जाएए ये देखिए थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज होने लगा है अब भी इसको भुनने में एक तो मिनट और लगेंगे जब एसन भुलने लगता है तो इसमें थोड़ी थोड़ी खुशबू आने लगती है और इस तरह से ये एकठा होने लग जाता है इसे हमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है नहीं तो इसका तलाण चिपकने लगता है ये देखिए इस तरह से इसको मैं चलाती जाऊंगे और mix करती जाऊंगे उसी तरह का हमें color जाएऊगा जिस तरह हमें बजार में मिलता है ये देखिए त्रोड़ा-थ्रोड़ा bind होने लग गया है इस तरह का texture आपको दिख रहा है ये देखिए बहुत ही अच्छा इसका texture आने लगा है जमने वाला बिल्कुल अब हम इसको mix करते जाएंगे और इसी तरह से इसको चलाते जाएंगे ये देखिए अब ये इस तरह से इकठा होने लग गया है इसको लगातार अभी हम चलाते रहेंगे छोड़ेंगे बिल्कुल भी नहीं क्योंकि अब ये liquid form में आने लगेगा इसको भूनते हुए मुझे लगबग 10 मिनट हो गए है ये देखिए इस तरह से हो गया है इसमें अब बहुत ही अच्छी खुश्बू आने लगी है ये देखिए थोड़ा सा और स्मूथ होने लग गया है ये देखिए थोड़ा सा पतला आपको दिख रहा है ये देखिए इस फॉर्म में आब आ गया है अगर आपको घी थोड़ा कम लग रहा है तो आप इसमें एक टेबल स्पून घी और दाल सकते हैं ये देखे आभी इस तरह से हो गया है बिरकुल अच्छा से सि frene गया है ये देखे कितना अच्छा ये भुन गया है इसमें बहुत ही अच्छा texture आ गया है ये बिरकुल लिक्विड जैसा हो गया है अब इसमें मैं डालूँगे लगबट एक चमच जितनी मलाई मलाई हमें जादा नहीं डालनी है एक चमच ही डालनी है मलाई डालकर बेसन में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे मलाई डालने से ये बहुत ही दानेदार बनेगी इसको मैं इस तरह से लगातार mix कर रही है मलाई को पूरी तरह से सूखने देना है गैस की flame को हम बिल्कुल भी तेज नहीं करेंगी इसको हम low ही रहने देंगे ये दिकिए थोड़ी-thोड़ी मलाई सूखने लग गई है जैसे मलाई पूरी सूख जाती है ये वापस ही उसी फॉर्म में आ जाएगा ये देखे मलाई सूखने लग गई है बहुत ही अच्छा ये दानेदार दिखने लग गया है अब हम इसको लगभग एक मिनट के लिए और चलाएंगे ताकि मलाई पूरी तरह से सूख जाए और बहुत ही अच्छा इसका टेक्स्चर आ जाए ये देखे मलाई पूरी तरह से सूख गई है ये देखे कितना अच्छा दानेदार इसका टेक्स्चर आया है अब मैं गैस की फ्लेम को बंद कर दूगी कडाई अभी भी गरम है तो अब इसमें मैं दालूँगे पाउडर शुगर यह मैंने आधक का पाउडर शुगर लिया है इसको हम टेज के अकॉर्डिंग कम या जादा कर सकते हैं अगर आप जादा मीटा खाते हैं तो थोड़ा सा इसको बढ़ा सकते हैं पाउडर शुगर दालकर बेसन के साथ इसको बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है कडाई गरम है इसलिए फटा-फट मिक्स हो जाता है यह देखे इसको मैं इस सरह से लगाता चला रही हूँ यह अच्छे से mix होती जा रही है यह देखे अच्छे से mix होने लग गई है यह देखे इसमें जमने वाला texture आने लग गया है यह देखे पूरे अच्छे से mix हो गई है शुकर एक side नहीं होने ची इसको लगातार दबाते हुए इस तरह से मिलाते चाहिए और mix करते चाहिए mix ready हो गया है अब हम इसको जमा लेते हैं जमाने के लिए इस तरह की मैं tray का use कर रही हूँ आप चाहें कोई भी steel की plate का use कर सकते हैं सबसे पहले इसको हम इस तरह से grease करेंगे ये देखे चारों तरफ अच्छे से मैंने गी लगा दिया है अब जो हमने mix त्यार किया था उसको हम इसमें transfer कर लेते हैं ये देखे सारा mix मैंने इसमें डाल दिया है अब इसको एक spatula से इस तरह से flat कर लेते हैं ये देखें बहुत ही अच्छा से पूरी प्लैट हो गया है अब इसको हम थोड़ा सा ट्राय फूट से कांडिश करेंगे अब मैं इस पे दालूँगी थोड़ा सा पिस्ते ही यह मैंने पिस्ते को कतरनों में काट लिया है इसी सैथ इसे मैं ढालूगी थोड़े से बदाम को भी मैंने अलमबा कट कर लिया है इसको भी हम इस तbud आका कर देते हैं यह देखे ड्राइफूर्ट पन्य अच्छे से डाल दिये हैं अब इसको इसको इस पैटुला से हम आच्छे से प्रैस कर देते हैं ताकि जब हम बर्फी करें तो यह अराब से सैट हो जाए अब हम इसको रेस्ट करने के लिए एक गंटे के लिए छोड़ेंगे एक गंटे बाद इसको हम कट करेंगे लगबग एक गंटा हो गया है ये देखे इसमें कितना अच्छा टेक्चर आया है ये पूरी तरह से जम गई है अब हम इसको इस तरह से कट कर लेते हैं यह देखिए बर्फी बहुत ही आसानी से निकल रही है, इसको हम तोड़के देखेंगे, यह देखिए इसमें कितना अच्छा टेक्स्चर आया है, बिल्कुल बजार जैसे यह बनी है, इसी के साथ बेसन की बर्फी बनकर तयार हो गई है, अगर आपको यह रेसिपी पसंद आ हम पसकत ही आरेात है, आरे ऊतल अाती है, यह नता जआभ जैल में पस्क chefने पसमें है, इसक्को यह दोगको एित क्विए मैं है, इसक्विए भ्रेशार हो छिदानी है, इसक्विए इसक्यां